बसंत पंचमी क्या होता है या बसंत पंचमी क्यों मनाया जाता है, आइए आज इस त्यौहार के बारे में जानते हैं। वसंत पंचमी या बसंत पंचमी या श्री पंचमी यह एक हिंदुओं का त्यौहार है। इस दिन विद्या की देवी यानी सरस्वती देवी की पूजा की जाती है। यह पूजा पूर्वी भारत, पश्चिमोत्तर बांग्लादेश, नेपाल और कई राष्ट्रों में बड़े उत्साह और उल्लास से मनाई जाती है। ठीक है, इस दिन पीले वस्त्र ग्रहण किए जाते हैं या पीले वस्त्र धारण किए जाते हैं। प्राचीन भारत और नेपाल, यहाँ पे साल को छः मौसम में बांटा जाता है और उसमें जो वसंत का मौसम है वो लोगों को सबसे प्यारा या सबसे मनचाहा मौसम है। जब फूलों पर बहार आ जाती है, खेतों में सरसों के फूल लहलहा रहे होते हैं, मानो सोना चमक रहा हो। जौ और गेहूं की बालियां खिलने लगती हैं। आमों के पेड़ों पर मांजर या बोर आ जाता है और हर तरफ रंग बिरंगी तितलियां मंडराने लगती हैं। भर भर भंवरे भंवराने लगते हैं। तो ये वसंत ऋतु का स्वागत करने के लिए माघ महीने के पांचवें दिन एक बड़ा जश्न मनाया जाता था, जिसमें विष्णु और कामदेव की पूजा होती है। ठीक है, तो इसमें सरस्वती, विष्णु और कामदेव इन सब की पूजा होती है और यह त्यौहार भारत में हिंदुओं का एक बहुत बड़ा त्यौहार है। काफ़ी जश्न के साथ इसको मनाया जाता है। होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। मेरे द्वारा दी गई जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you for watching.